अस्सलामुअलैकुम, Mou Kitchen and Lifestyle में आप सभी को स्वागत है। आज हम बनाएंगे संदेश। संदेश एक बंगाली मिठाई है और बनाना बहुत ही आसान है। यहाँ पे मैंने दो लीटर फुल क्रीम दूध लिया। दूध को बॉयल होने के लिए रख दिया। देखिए दूध में उबाल आना शुरू हो गया है। अभी विनेगर डालेंगे। विनेगर के जगह पे आप नींबू भी यूज़ कर सकते हो। एक बार मिक्स कर देती हूँ और थोड़ा डालती हूँ। और एक बार मिक्स कर देती हूँ और थोड़ा डालती हूँ। यहाँ पे आपको एक बात के ध्यान रखना है जी, ज़्यादा विनेगर नहीं डालना। ज़्यादा विनेगर डालने में छेना बहुत ही खट्टा हो जाएगा। मैं थोड़ा-थोड़ा डालते हुए आपको दिखाया, जो लोग फर्स्ट बार बना रहे हो उसको आसान होगा इस तरह से बनाने में, आपको पता नहीं होगा इसलिए। देखिए छेना और पानी अलग हो गया है। हमारा छेना बन के रेडी है। अभी गैस बंद करना है और फटाफट इसको छेना और पानी अलग करना है। बहुत ही जल्दी से ये करना है, ज़्यादा टाइम पानी में छेना नहीं रखना है,
नहीं तो हमारा छेना
नरम नहीं बनेगा, इसलिए जल्दी से पानी और छेना को अलग करना है। इस तरह से मैं बाकी का पानी भी निकाल लिया और आधा घंटा के लिए ऐसे छोड़ देंगे। बाकी भी जो पानी होगा वो अपने आप निकल जाएगा। आधा घंटा हो गया है, आप देख सकते हो कितना नरम छाना बन के रेडी है। छाना के संदेश बनाने के लिए छाना सॉफ्ट होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। जो पैन में मैं छाना का संदेश बनाऊंगी उसी पैन में मैं डायरेक्ट छाना को ले लिया और यहाँ पे मैंने सौ ग्राम शुगर पाउडर डाल रही हूँ। आप मिठाई अपना स्वाद अनुसार डाल सकते हो। इसको अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। छाना और शुगर पाउडर अच्छे से मिक्स हो गया है। अभी गैस ऑन करके गैस में पैन को चढ़ाना है।
गैस का फ्लेम लो रखना है। लो फ्लेम में छाना और चीनी का जो मिश्रण है इसको चलाते हुए चार से पाँच मिनट हम भून लेंगे। चार से पाँच मिनट से ज़्यादा हम नहीं भूनेंगे, नहीं तो छाना हमारा बहुत ही टाइट हो जाएगा और खाने में भी बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल रही हूँ, ये ऑप्शनल है, आप इसको स्किप भी कर सकते हो। एक बार मिक्स कर देती हूँ। आप इस तरह से प्लेट में डाल के इसको सेट होने के लिए रख सकते हो। मैं और भी सॉफ्ट बनाना चाहती हूँ, इसलिए मिक्सी में डाल के इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लूँगी। जस्ट एक बार ही मिक्सी में इसको घुमाना है। मैंने मिक्सी में डाल के इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लिया है, आप देख सकते हो। प्लेट में घी लगा देती हूँ। घी लगाने के वजह से हमारा संदेश आसानी से सेट होने के बाद प्लेट से निकल जाएगा। अभी मैं संदेश का जो मिश्रण है इसको डाल देती हूँ।
सभी प्रोसेस को बहुत ही जल्दी करना है क्योंकि ठंडा होने के बाद ये टाइट हो जाएगा तो अच्छे से सेट नहीं होगा।
आप इसको छोटा-छोटा गोल-गोल शेप में भी बना सकते हो। मैंने यहाँ पे चौकर बनाया, इसलिए नाइफ के मदद से मैंने यहाँ पे निशान लगा रही हूँ। अभी मैं इसको नहीं काटूंगी, जब ये सेट हो जाएगा तब मैं इसको काटूंगी। जस्ट गार्निश के लिए जो बादाम चिपकाना है इसको ठीक तरह से चिपकाने के लिए मैं निशान लगा रही हूँ। बादाम को मैं पहले से ही छोटा-छोटा पीसेस में काट के रखा था, आप देख सकते हो। अभी मैं इसको चिपका रही हूँ। पूरा बादाम मैंने चिपका लिया। इस तरह से मैं किचन में इसको चार से पाँच घंटा ऐसे ही छोड़ देंगे इसको सेट होने के लिए। आपके पास टाइम कम है तो आप ठंडा होने के बाद नॉर्मल फ्रिज में एक घंटा इसको रख सकते हो। इस तरह से भी ये सेट हो जाएगा। ऊपर से गार्निश के लिए मैंने थोड़ा सा केसर डाल रही हूँ। अभी मैं इसको काट लेती हूँ।
आप इसको नॉर्मल भी बना सकते हो। मैं जस्ट यहाँ पे गार्निश के लिए केसर और बादाम का यूज़ किया। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है और ज़्यादा सामग्री की भी आवश्यकता नहीं है। जस्ट आपको दूध और चीनी की ज़रूरत है। ये बहुत ही नरम बना है। मैं इसको तोड़ के आपको दिखाती हूँ। देखिए कितना नरम बना है। अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करना और मेरे चैनल में आप नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और मेरे नया नया वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को दबाना। Thank you so much.